हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का MRY Study में। सो, जैसे कि आपको पता है कि पाइथन के क्रैश कोर्स में आज हमारा अगला टॉपिक है NumPy Basics। और इसके पहले वाले टॉपिक में हमने मॉड्यूल्स के बेसिक्स पढ़े थे, मॉड्यूल्स पढ़े थे और स्कोप्स पढ़े थे कि स्कोप्स का और मॉड्यूल्स का क्या यूज़ होता है पाइथन में। सो, आज हम पढ़ेंगे NumPy Basics। तो NumPy Basics में आज हम पूरा थ्योरेटिकल पार्ट पढ़ने वाले हैं। जो प्रैक्टिकल का जो वीडियो है जो वो कल आएगा, तो प्रैक्टिकल की वीडियो आप देखिएगा, उसमें हम सारे एग्जाम्पल्स प्रैक्टिस करेंगे, ठीक है, जो भी आपके O Level के एग्ज़ाम में आने वाले हैं और जो पाइथन का सिर्फ क्रैश कोर्स ही पढ़ना चाहते हैं उनके लिए वो बहुत ज़्यादा यूज़फुल रहेगा। तो स्टार्ट करते हैं आज हम। तो सबसे पहले <clears throat> NumPy की जो डेफिनेशन है उसको थोड़ा समझते हैं। तो NumPy क्या है? NumPy is a Python as well as general purpose array processing package. एक तरीके का पैकेज है ये, मतलब कि पैकेज से आप इस तरीके से समझिए, जैसे कि आप एक कंप्यूटर चलाते हैं, ठीक है, कंप्यूटर में आप कौन सा वर्ड यूज़ करते हैं, कौन सा एक्सेल यूज़ करते हैं, कौन सा पावर पॉइंट यूज़ करते हैं, माइक्रोसॉफ्ट का। अब माइक्रोसॉफ्ट आपके लिए क्या है, एक तरीके का पैकेज है, ठीक है, जो कि आपको उसमें इंस्टॉल करना पड़ेगा। उसके अलावा आप ये तीनों पर वर्क नहीं कर पाएंगे। दूसरा जो ओ लेवल, जो हमारा O Level के अंदर जो सिखाया जाता है, जिसको बोला जाता है लिब्रे ऑफिस और लिब्रे कैल्क और लिब्रे इम्प्रेस, ये सारे क्या हैं, वो लिब्रे ऑफिस के पैकेज हैं। जिस तरीके से माइक्रोसॉफ्ट के वो पैकेज हैं, उस तरीके से ही लिब्रे ऑफिस के वो पैकेज हैं। तो यहाँ पर हम क्या चीज़ सीखते हैं कि NumPy क्या है, वो पाइथन का एक पैकेज है। मतलब कि ये ज़रूरी नहीं है कि पाइथन हम उसके बिना कर लेंगे, है ना, मतलब कि पाइथन हम उसके बिना कर सकते हैं, लेकिन ये क्यों ज़रूरी है वो हम उसके फीचर्स में समझेंगे कि पैकेज उसका क्यों इम्पोर्टेंट है। तो NumPy क्या है, एक general purpose array processing package है। It is a type of library which consist multi dimensional array. ये क्या है, एक तरीके की लाइब्रेरी है। मतलब कि हमने पिछली वीडियो में क्या पढ़ा था, मॉड्यूल पढ़ा था, मॉड्यूल के अंदर हम फंक्शंस बनाते थे। उसी तरीके से NumPy को भी एक इस तरीके का मॉड्यूल डिज़ाइन किया गया है जिसके अंदर क्या हो, मल्टी डायमेंशनल एरे हैं, मतलब कि उसके अंदर बहुत सारी फंक्शनिंग है जिसको हम पाइथन प्रोग्रामिंग में कर सकते हैं।
Objects and a collection of routine for the processing of array. अब एरे क्या है वो तो आपको पता होगा। एरे क्या है, सिंपल अगर हम बोलें तो एरे एक फॉर्म है, मतलब कि एक डिफाइन करने की एक फॉर्म है, किसको, डाटा को, उसको बोला जाता है एरे। ठीक है, जैसे कि आप छोटी क्लासेस में पढ़ते थे कि इस जो नंबर्स हैं उनको एरे में लिखो, ठीक है, तो आप क्या करते थे, एक लाइन में आप उन नंबर्स को डिफाइन करते थे एरेज में। ठीक है, उसी तरीके से कंप्यूटर की लैंग्वेज में भी, पाइथन में भी हम क्या करते हैं, जो नंबर्स हैं उनको एरे में डिफाइन करते हैं। ठीक है, अब अगली चीज़ हम यहाँ पर क्या पढ़ेंगे, फीचर्स ऑफ NumPy. सो हमने ये पढ़ लिया कि NumPy क्या है, एक तरीके का जनरल पर्पस प्रोसेसिंग पैकेज है जो कि हम पाइथन में यूज़ करते हैं, और इसके अंदर बहुत सारी लाइब्रेरीज हैं जिसको हम मल्टी डाइ मतलब जिसके अंदर मल्टी डायमेंशनल एरेज ऑब्जेक्ट्स का कलेक्शन है, एक रूटीन है। ठीक है, जो को जो कि हम आ, मतलब पाइथन में एरे बनाने के टाइम पर यूज़ करते हैं। ठीक है, ये इसकी सिंपल डेफिनेशन है। इसके बाद हम पढ़ते हैं features of NumPy. Features of NumPy में अगर हम देखें तो जो मतलब बेसिक चीज़ें जो हम मैथ्स में करते हैं, जैसे कि क्या करते हैं, अब प्लस माइनस डिवाइड, ये सब तो हम पहले से सीख चुके हैं। ठीक है, लेकिन अब जो मेन चीज़ आती है वो आती है मैथमेटिकल एंड लॉजिकल ऑपरेशंस, मतलब कि ऐसे ऑपरेशंस जिसमें हम क्या कर रहे हों, जिसमें हम किसी भी चीज़ को एक फंक्शन में डिफाइन कर रहे हों। ठीक है, उसको बोला जाता है मैथमेटिकल एंड लॉजिकल ऑपरेशंस। ठीक है, जैसे कि हम दूसरे दूसरा कोई भी करते हैं, जैसे एक्सेल में हम कोई चीज़ बना रहे हैं तो उसके अंदर हम ऑपरेशंस करते हैं, जैसे कि अर्थमेटिक ऑपरेशंस। उसी तरीके से ये जो NumPy है वो हमें एक फैसिलिटी देता है इस चीज़ की। Can be performed using NumPy. Useful linear algebra, linear algebra करने के लिए भी हम NumPy को यूज़ करते हैं। Fourier transform and random number capabilities. ठीक है, आप आगे पढ़ेंगे, जब आप एडवांस लेवल पर जब आप NumPy को पढ़ेंगे तब आपको पता रहेगा कि इनको किस तरीके से एल्जेब्रा में यूज़ करा जाता है। जो हाई लेवल मैथमेटिक्स होती है ना, उसमें इसको NumPy को यूज़ करा जाता है। Multi dimensional container of non specific data, जो मल्टी डायमेंशनल कंटेनर होते हैं, जैसे कि आप आगे पढ़ेंगे कि जो पाइथन होती है उसको हम मल्टी डायमेंशनल्स में रखते हैं, मतलब कि आपने क्यूब देखा होगा, क्यूब देखा होगा आपने, ठीक है, मैथ्स में, उसमें क्या होता है, उसमें थ्री डायमेंशंस होती हैं। ठीक है, तो उसी तरीके से जो डाटा होता है वो भी हमारा थ्री डायमेंशन के फॉर्म में रखा जा सकता है with the help of NumPy. NumPy में एरे की मदद से हम क्या कर सकते हैं, उसको थ्री डायमेंशन में डाटा को रख सकते हैं, ठीक है। अच्छा, random data types can be defined, can be defined using NumPy which, ये वाला जो कैन बी डिफाइंड है जो बार बार लिख दिया मैंने, सॉरी, हाँ, can be defined using NumPy which permits NumPy to seamlessly and quickly integrate with a wide form of data. जो NumPy है उसको हम वाइड फॉर्म में किसी भी डेटा टाइप में कर सकते हैं। वो आपसे ये नहीं बोलेगा कि ये क्या है, फ्लोटिंग डेटा टाइप है कि ये मतलब दूसरा, अ, स्ट्रिंग है या फिर इंटीजर है, ये आपसे नहीं बोलेगा। आप उसके अंदर कुछ भी डेटा टाइप रख के उसको लिख सकते हैं, वो आपके डेटा टाइप को डिफाइन कर देगा। अगली चीज़ आती है यहाँ पे, अ, हमारी साइपाई। अब साइपाई क्या है? साइपाई का मतलब होता है साइंटिफिक पाइथन। अच्छा, मैं आपको यहाँ पर एक चीज़, उम, इसका जो डिफरेंस है वो मैं आपको समझाऊँगा NumPy और साइपाई में क्या होता है अंतर। पहले हम डेफिनेशन पढ़ लेते हैं, साइपाई की डेफिनेशन क्या है। SciPy is a free and open source library. जिस तरीके से NumPy है उसी तरीके से साइपाई है। इसमें आपको मतलब कंफ्यूज होना नहीं है, दोनों पैकेजेस हैं जो पाइथन में यूज़ करे जाते हैं, use for scientific computing and technical computing. लेकिन साइपाई में डिफरेंस क्या है कि ये सिर्फ साइंटिफिक और, अ, टेक्निकल कंप्यूटिंग के लिए यूज़ करा जाता है, जबकि NumPy में हम मैथमेटिकल और लॉजिकल ऑपरेशंस भी कर सकते हैं। SciPy contains modules for optimization, linear algebra, integration, interpolation और स्पेसिफिक फंक्शंस के लिए हम साइपाई को यूज़ करते हैं, ठीक है। SciPy builds on the NumPy array object and is a part of NumPy. अब यहाँ पर ध्यान देने वाली बात यह है कि जो हमारा साइपाई है, जो हमारा साइपाई है वो क्या है, वो NumPy array के द्वारा ही बनाया गया है। मतलब कि फ़र्क सिर्फ इसमें ये है कि साइपाई को NumPy के द्वारा डे-, डिफाइन किया गया है, उसी से बनाया गया है, उसी की प्रोग्रामिंग करके उसको डिफाइन किया गया है, ठीक है। Including tools like matplotlib, matplotlib, pandas, scientific computing library. आपने एक लैंग्वेज का नेम सुना होगा जिसको बोला जाता है मतलब, क्या बोला जाता है? आपने मतलब का सुन, मतलब सुना होगा। इसका फुल फॉर्म है मैट्रिक्स लेबोरेटरी। ये एक लैंग्वेज होती है जिसको साइंटिफिक टेक्निक्स के लिए कंप्यूटर में यूज़ करा जाता है। तो इसी की मदद से ही जो साइपाई है वो डेवलप किया गया है। अगली चीज़ आती है numpy और साइपाई में डिफरेंस क्या है। तो देखो, numpy और साइपाई में डिफरेंस ये है कि numpy को बोला जाता है सबसे पहले तो न्यूमेरिकल पाइथन। क्यों बोला जाता है? क्योंकि उसमें मैथमेटिकल और लॉजिकल ऑपरेशंस करते हैं। और साइपाई को बोला जाता है साइंटिफिक पाइथन। क्यों बोला जाता है? क्योंकि इसमें हम साइंटिफिक जो मैथमेटिक्स है या फिर हम साइंटिफिक फंक्शंस हैं उनको हम सॉल्व करते हैं। NumPy use for efficient operations on homogeneous data stored in arrays. हम एक एरे में मल्टीपल डाटा, होमोजीनियस का मतलब होता है मल्टीपल डाटा को हम क्या करते हैं, स्टोर करके उसको डिफाइन करते हैं। और साइपाई में क्या करते हैं, is a collection of tools for Python. ये क्या है, एक कलेक्शन है पाइथन के लिए, ठीक है। These tools support operations like integration, differentiation, gradient optimization. अब ये तीन चीज़ें जो हैं वो टेक्निकल लेवल की हो गई, मतलब कि जो नॉर्मल मैथमेटिक्स में जो चीज़ यूज़ होती है, अरिथमेटिक में पढ़ते हैं या नॉर्मल मैथमेटिक्स में, वो इसमें नहीं आएगी। तो यहाँ पर डिफरेंस यही है कि इसमें हम मैथमेटिकल एंड लॉजिकल ऑपरेशंस कर देते हैं, एक एरे में कई डाटा रख देते हैं, और इसके अंदर हम क्या करते हैं, साइंटिफिक मैथमेटिक्स को या फिर जो एडवांस मैथमेटिक्स है उसका वर्क हम यहाँ पर कर सकते हैं। जैसे कि आपका डिफरेंशिएशन हो गया, इंटीग्रेशन हो गया, ठीक है, ये सारी चीज़ें इसमें आ जाती हैं, एल्जिब्रा हो गई, ठीक है। NumPy is written in C and it is faster than SciPy is all aspects of execution. जो numpy है उसको C language के द्वारा बनाया गया है और ये SciPy से ज़्यादा क्या है, फास्टर है। जबकि SciPy is suitable for complex computing of numerical data. SciPy जो है, मैंने आपको ऊपर डेफिनेशन में बताया वो किस तरीके से डेवलप की गई, numpy के ज़रिए डेवलप की गई। numpy के numpy के जो मॉड्यूल्स हैं या फिर हम ये कह सकते हैं numpy के जो ऑब्जेक्ट्स हैं उससे हमने उसको बनाया। दूसरी चीज़, ये सिर्फ कॉम्प्लेक्स डाटा के लिए ही, कॉम्प्लेक्स कंप्यूटिंग न्यूमेरिकल डाटा के लिए ही हम यूज़ करते हैं। NumPy is used for basic operation such as sorting, indexing. NumPy को हम बेसिक ऑपरेशंस के लिए यूज़ करते हैं, जैसे कि सॉर्टिंग, इंडेक्सिंग। सॉर्टिंग का मतलब जो डाटा है उसको हम फिल्टर करते हैं, और जो इंडेक्सिंग है, इंडेक्सिंग का मतलब जैसे कि अगर हमें डाटा असेंडिंग में रखना है, डिसेंडिंग में रखना है, उस तरीके से भी हम रख सकते हैं। और जो डाटा हमारे पास है उसको हमें किस तरीके से रखना है, मतलब इनवर्स में रखना है कि बैकवर्ड में रखना है, किस तरीके से हम रख सकते हैं, वो सारी चीज़ें इंडेक्सिंग में आती हैं।
SciPy contains all the algebraic functions. और SciPy में क्या होता है, जितने भी एल्जेब्रिक फंक्शंस होते हैं वो सारे SciPy में आते हैं। तो ये NumPy और SciPy के बीच में डिफरेंस है। ये करीबन आ, मतलब आज तक तो मतलब अभी तक मैंने जितने पेपर देखे हैं उनमें तो SciPy का डिफरेंस और NumPy का नहीं दे दिया है, लेकिन कभी-कभी SciPy का मतलब जो फिल इन द ब्लैंक्स में है और नॉर्मल ऑप्शंस वाले जो क्वेश्चन आते हैं उनमें SciPy के लिए क्वेश्चन आ जाता है कि SciPy का फुल फॉर्म बताओ, ठीक है। दूसरी चीज़ SciPy SciPy किसके लिए यूज़ की जाती है, तो आप बोल दोगे कि हाँ एल्जेब्रिक फंक्शंस के लिए यूज़ करी जाती है। बाकी जो क्वेश्चंस बनते हैं वो सारे NumPy पे बनते हैं और आगे जो हम प्रैक्टिस करेंगे वो NumPy पे ही करेंगे। सो, यहाँ पर हमारा आज का लास्ट टॉपिक है कि NumPy को इंस्टॉल कैसे किया जाता है। तो देखो NumPy को बेसिकली किस तरीके से इंस्टॉल किया जाता है। NumPy को इंस्टॉल करने का तरीका है कि आपके पास सबसे पहले तो पाइथन होना चाहिए आपके कंप्यूटर में, या फिर आप फ़ोन में चला रहे हैं तो उसमें सबसे पहले तो पाइथन होना चाहिए। दूसरी चीज़, उसके अंदर एक पैकेज डाउनलोड करना पड़ेगा NumPy का। उसको डाउनलोड करने के लिए आपको क्या करना है, आप अपने विंडो पे जाएंगे, विंडो में जब आप खोलेंगे अपना कंप्यूटर तो वहाँ पर आप स्टार्ट पे जाएंगे। स्टार्ट पे जाने के बाद आप वहाँ पर CMD टाइप करेंगे। जब आप CMD खोल लेंगे, CMD मतलब कमांड प्रॉम्प्ट, कमांड प्रॉम्प्ट में आपको क्या लिखना है, पिप इंस्टॉल NumPy, बस आपको इतनी सी लाइन लिखनी है। और आपका वहाँ पर डाटा होना चाहिए, उसमें मतलब नेट होना चाहिए, नेटवर्क होना चाहिए जिससे कि आप उसको रन करा सको। और आपको बस उसमें बस इतना ही डालना और एंटर प्रेस कर देना। जैसे ही आप एंटर प्रेस करोगे वहाँ पर एक फ़ाइल डाउनलोड होने लगेगी पिप मतलब NumPy की, और वहाँ पर जितने भी मॉड्यूल्स हैं NumPy के वो डाउनलोड होने लगेंगे। ठीक है, तो ये एक तरीका है NumPy को इंस्टॉल करने का। अब अगली वीडियो में हम देखेंगे कि किस तरीके से हम पाइथन के जो प्रोग्रामिंग्स हैं और भी जितने भी एग्जाम्पल्स हैं उनको कैसे करते हैं। बाकी वीडियोस में हम उसके कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस समझेंगे। सो मिलते हैं अपने अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय, thank you and.